हार्ट से जुड़ी किसी भी समस्या के लिए आए Mugdha EECP and heart care centre, जहां होता है 70% से 100% heart blockages treatment without surgery, no side effect, with advanced soundless PSK machine.
Mugdha EECP and Heart Care Center behind Mount Carmel School, Ajni Square, Nagpur.
Parshivni शहर के पास के कस्बे में लगातार दो महीने से बाघ ने अपना ठिकाना बनाया है। वहीं रोजाना किसी न किसी जानवर को अपना शिकार बनाकर बाघ ने आतंक मचाया है, जिससे लोगों में भारी दहशत पनप रही है। बाघ की दहशत की वजह से लोग घरों से बाहर निकलने में घबरा रहे हैं। फिर भी वन विभाग बाघ को रिहायशी इलाके में खदेड़ने में असफल दिखाई देने से वन विभाग के खिलाफ लोगों में नाराजगी के साथ रोष पनपता जा रहा है। गुरुवार की सुबह बाघ ने पालोरा बस्ती में आकर गाय के बछड़े को अपना शिकार बनाया। जैसे ही बस्ती में बाघ होने की खबर आसपास के गांव कस्बों में फैली, हजारों की संख्या में लोग बाघ को देखने पालोरा ग्राम पहुंचे थे। वहीं बाघ लोगों का हुक्म दे हुजूम देखते ही पास के नदी किनारे छुप गया। भारी मशक्कत के बाद वन विभाग के कर्मचारियों को बाघ को पालोरा ग्राम से खदेड़ने में कामयाबी आई, लेकिन बाघ को पकड़ने के लिए वन विभाग के आला अधिकारियों ने प्रयास नहीं करने से बाघ आसपास ही छुपा होने का डर लोगों के मन में बना हुआ है, जिसकी वजह से लोगों में दहशत बनी हुई है। इसी तरह बाघ शिकार करता है, गांव कस्बे में आता रहता है। वह इंसान पर हमला कर अपना शिकार बना सकता है और शिकार की तलाश में शेर आदमखोर होने के आसार लगाए जा रहे हैं। वन विभाग अधिकारी कर्मचारियों को बाघ को पकड़ने में लगातार असफलता मिलने से लोगों के वन विभाग के अधिकारी कर्मचारियों के खिलाफ लगातार रोष पनपता जा रहा है। इसलिए जल्द से जल्द बाघ को पकड़ने के लिए वन विभाग द्वारा भरकस प्रयास करना जरूरी है, वरना बाघ इंसान को गांव कस्बे में आकर अपना शिकार बना सकता है। इसलिए वन विभाग ने हालात को देखते हुए बाघ को तुरंत कैद करने के लिए जोड़ प्रयास करने की मांग गांव कस्बों में रहने वाले लोगों द्वारा की जा रही है। INBCN NEWS के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की।